Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान न्यू केबल डिजाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिजाइन बनाना सिखाऊंगी कि ये डिजाइन कैसे बनाया गया है। इस डिजाइन को आप जेंट्स sweater, बच्चों के sweater, ladies cardigan, jacket, girls top, frock, kurti, cap, high neck किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर यह डिजाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिजाइन को बनाने के लिए आपको 11 के मल्टीपल फंदे लेकर 7 फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिजाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। 11 के मल्टीपल देखिए, आप इसमें 11 फंदे गिन लीजिए, फिर से 11, फिर से 11, फिर से 11, इस तरह से फंदे गिनते जाइए और लास्ट में आपके 7 फंदे होने चाहिए। ये डिजाइन सीधी साइड से शुरू होता है, छह सिलाइयों का डिजाइन है और 12 सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। नीचे हमने जो बॉर्डर डिजाइन बनाया है इसकी वीडियो मैंने पहले ही चैनल पर अपलोड की हुई है। नीचे वाले बॉर्डर को बनाने के लिए हमें 12 के मल्टीपल प्लस तीन फंदे लेने होते हैं। जब ऊपर इस डिजाइन को एडजस्ट किया तो 11 के मल्टीपल प्लस सात फंदे लेने होते हैं, तो एक फंदा मैंने इसमें ऊपर बढ़ा लिया था। अगर आपका भी डिजाइन एडजस्ट नहीं हो रहा हो, एक दो फंदा आपका कम हो, तो बॉर्डर के ऊपर आप एक दो फंदा इसमें बढ़ा सकती हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, बॉर्डर के बाद जो डिजाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई वही सिलाई मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। तो अगर आप Cardigan/jacket में बनाना चाहती हैं तो इस तरह से कोई भी स्कैलप बॉर्डर बना के और सीधी साइड से इस डिजाइन को शुरू कीजिए। जेंट्स sweater, बच्चों के sweater पर इस डिजाइन को अप्लाई करना चाहती हैं तो कोई भी नॉर्मल बॉर्डर बनाकर आप इसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए और सीधी साइड से डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो डिजाइन की पहली सिलाई है और सीधी साइड है। पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। अब यहाँ से हमारा ये डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो स्टिच के बाद एक फंदा उल्टा, अब धागे को पीछे करेंगे और ये वाली जो केबल है ये तीन फंदे पर बनती है। तो देखिए एक, दो और ये तीन, इन दो फंदे को छोड़कर ये जो तीसरा फंदा है इसको इन दो के ऊपर से ऐसे पलट देंगे। तो यहाँ पर तीन फंदे से दो हो गए हैं। अब हम फिर से वापस तीन बनाएंगे। तो दो में से देखिए एक फंदे को पहले ऐसे सीधा बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ कर लेंगे और इस दूसरे फंदे को भी सीधा ही बना देंगे। तो बीच में जाली से फंदा बढ़ गया तो हमारे फंदे बराबर हो गए। धागे को अपनी तरफ लेकर आएंगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे और छह फंदे सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। तो ये देखिएगा, पहला फंदा स्टिच का, इसे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमने ये ग्यारह फंदे का डिजाइन बनाया। इसी डिजाइन को अब बार बार रिपीट करेंगे। तो ध्यान से देख लीजिए, दोबारा से डिजाइन को रिपीट कर रहे हैं। धागा अपनी तरफ करके एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे और ये तीन फंदे की केबल बनाएंगे। तो दो को छोड़कर तीसरे फंदे को इन दो के ऊपर से ऐसे पलट देंगे। तीन से दो हो गए, तो अब एक फंदा पहले सीधा बुन लेंगे, फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे और इस दूसरे फंदे को भी सीधा बुनेंगे। तो वापस से हमारे तीन फंदे हो गए हैं। अब धागे को अपनी तरफ कर लेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे और छह फंदे सीधे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। यही ग्यारह ग्यारह फंदे का डिजाइन बार बार रिपीट करना है। तो फिर से ध्यान से देख लीजिए, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे और तीन फंदे की ये छोटी केबल बनाएंगे। तो दो को छोड़ के तीसरे फंदे को लेंगे, इन दो के ऊपर से ऐसे पलट देंगे। अब दो फंदे हो गए तो एक को सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ करके दूसरे वाले फंदे को भी सीधा बुन देंगे तो वापस तीन हो गए। धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे और छह फंदे सीधे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। धागे को अपनी तरफ करेंगे और लास्ट में देखिए यहाँ पर छह फंदे हैं, तो एक उल्टा बनाएंगे, तीन फंदे की यहाँ केबल आएगी। दो को छोड़ के तीसरे फंदे को इन दो के ऊपर से पलट देंगे। एक सीधा धागा अपनी तरफ करके दूसरे को भी सीधा बुनेंगे तो वापस तीन हो गए और लास्ट में ये दो फंदे उल्टे। पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। दूसरी सिलाई पर देखिए, पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। अब धागा पीछे करेंगे, जो फंदा यहाँ हमने उल्टा बनाया वो यहाँ सीधा बनेगा और जो सीधे बनाए हैं वो हमारे उल्टी साइड पर उल्टे बनाए जाएंगे। तो देखिए एक फंदा ये हमारा स्टिच के बाद सीधा बनेगा, फिर धागा अपनी तरफ और तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, फिर धागा पीछे और एक फंदा ये सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे और छह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। स्टिच के बाद ये हमने ग्यारह फंदे का डिजाइन बनाया, इसी को बार बार रिपीट करेंगे। तो धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागे को अपनी तरफ करेंगे और यहाँ पर छह फंदे उल्टे। ये फंदे आपको सिर्फ एक बार ही गिन के बुनने पड़ेंगे। नेक्स्ट बार जब आप उल्टी साइड पर आओगे तो जो फंदे सीधे उल्टे हैं वो आपको साफ-साफ नजर आने शुरू हो जाएंगे। सिर्फ ये ध्यान रखना है एक बार में ही कि यहाँ पर जो उल्टे थे वो इधर सीधे हैं, जो सीधे थे वो इधर उल्टे हैं। तो देखिए बाद में ये सारी जो आपकी फंदे की लाइन है वो आपको क्लियर ऐसे नजर आएंगे। अब एक फंदा यहाँ पर सीधा आ गया, फिर धागा अपनी तरफ और ये छह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह। फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, तीन फंदे ये उल्टे, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा और स्टिच को उल्टा बुन देंगे। दो सिलाइयां डिजाइन की कंप्लीट हो गई। तीसरी सिलाई है और सीधी साइड है। जो फंदे आपको जैसे दिखे वैसे ही बना देने हैं। पहला फंदा स्टिच है, यहाँ से डिजाइन को शुरू करेंगे। स्टिच के बाद एक उल्टा, धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे और छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे। एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागे को पीछे ले जाएंगे और छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह। फिर से डिजाइन को रिपीट करना है। एक उल्टा, धागा पीछे, तीन सीधे, एक, दो, तीन, धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, फिर धागा पीछे और छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह। धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, फिर धागा पीछे और तीन सीधे और लास्ट के दो फंदे उल्टे। इस तरह से देखिए तीन सिलाइयां डिजाइन की कंप्लीट हो गई। चौथी सिलाई उल्टी साइड पर, जो फंदा आपको सीधा दिखे उसे सीधा बनाइए, जो उल्टे दिखे उनको उल्टा बनाते हुए इसकी फोर्थ सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए।
चार सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आज ये इसकी पांचवी सिलाई और सीधी साइड पर। पांचवी सिलाई पर ये जो हमारी केबल है, इसे हम ट्विस्ट करेंगे। तो पांचवी सिलाई को आप ध्यान से देख लीजिए। पहले फंदे को उतारिए या बनाइए। अब देखिए स्टिच के बाद एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब ये जो तीन फंदे की केबल है, ये पांचवी सिलाई पर हमें फिर से बनानी है। तो दो फंदे को छोड़कर इस तीसरे फंदे को ऐसे इसके ऊपर से पलट देंगे। तो यहाँ पर तीन से दो हो गए। अब एक फंदा इसमें से हम सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे और इसे दोबारा से सीधा बुन देंगे। तो वापस तीन हो गए हैं, धागा अपनी तरफ़ लेकर आएँगे, एक फंदा ये उल्टा, फिर धागा पीछे। अब ये जो छह फंदे हैं, देखिए ये तीन छोड़ देंगे और नेक्स्ट वाले जो तीन फंदे हैं आगे की साइड से सिलाई पर इनको हम देखिए ऐसे ले लेंगे। अब ये जो तीन हो गए, इनको हम सिलाई से ऐसे उतारेंगे, फिर बैक साइड से ऐसे करके इनको हम सिलाई पर पहले डाल देंगे। तो ये यहाँ पर आ गए। अब ये जो तीन फंदे हैं, इनको इसके आगे कर देंगे। सिर्फ़ फंदे ही ट्विस्ट करने हैं, इसी से हमारी ये केबल बनती है। तो ये देखिए, यहाँ के फंदे हमने आगे की तरफ़ कर दिए हैं और ये छह फंदे अब सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह। स्टिच के बाद ये जो हमने डिजाइन बनाया, अब इसी को बार बार रिपीट करेंगे। तो धागा अपनी तरफ़, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे और ये जो तीन फंदे हैं, दो को छोड़कर तीसरे को इन दो के ऊपर से ऐसे पलट देंगे। एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ़ करके दूसरे फंदे को भी सीधा बुन देंगे तो वापस तीन हो गए। धागा अपनी तरफ़, एक फंदा उल्टा, फिर धागे को पीछे करेंगे और ये छह फंदे यहाँ ट्विस्ट करने हैं। तो पहले वाले तीन को छोड़कर नेक्स्ट वाले तीन फंदे में आगे की साइड से ऐसे सिलाई डालेंगे और अब ये जो तीन फंदे हैं इनको सिलाई से उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर इनको हम पहले ऐसे डाल देंगे। अब ये जो तीन फंदे हैं इनको लाएँगे और इसके आगे हम ऐसे डाल देंगे और ये छह फंदे अब सीधे, एक, दो, तीन, ये देखिए चार, पाँच और ये छः। फिर धागा अपनी तरफ़ करेंगे और डिज़ाइन को रिपीट करना है। एक उल्टा धागा पीछे, तीन फंदे हैं, दो को छोड़कर तीसरे फंदे को ऐसे पलट देंगे दो के ऊपर से। अब एक सीधा धागा अपनी तरफ़, दूसरे को भी सीधा बुनेंगे तो वापस से हमारे यहाँ तीन फंदे हो गए। अब देखिए धागा अपनी तरफ़, एक फंदा उल्टा, धागे को पीछे करेंगे और ये जो छह फंदे हैं इनको हम ट्विस्ट करेंगे। तो देखिए कैसे करेंगे, ये स्टार्टिंग के जो तीन हैं इनको छोड़ देंगे और नेक्स्ट वाले जो तीन हैं इनमें आगे की साइड से ऐसे सिलाई डालेंगे। टाइट हो तो थोड़ा सा आप लूज भी कर सकती हैं। फिर तीन को उतारेंगे, बैक साइड से देखिए ऐसे सिलाई पर हम पहले डाल देंगे। अब ये जो तीन फंदे हैं इनको हम इसके आगे डाल देंगे। अब ये छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह। इधर वाले फंदे यहाँ पर आ गए हैं, यहाँ के फंदे यहाँ पर आ गए। सिर्फ़ फंदे ट्विस्ट करने हैं। धागा अपनी तरफ़, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, तीन फंदे हैं, दो को छोड़कर तीसरे को लेंगे और दो फंदे के ऊपर से ऐसे पलट देंगे। तीन से दो हो गए। अब एक सीधा धागा अपनी तरफ़ करके दूसरे फंदे को भी सीधा बुनेंगे, फिर धागा अपनी तरफ़ और दो फंदे उल्टे बना देंगे। तो ये देखिए पांच सिलाइयां डिजाइन की कंप्लीट हो गई। छठी सिलाई उल्टी साइड पर आपको जो फंदे सीधे दिखें उनको सीधा बनाइए और जो उल्टे दिखें उनको उल्टा बुनते हुए इसकी छठी सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड, छह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब हमें फिर से यही छह सिलाइयाँ बनानी हैं। इसकी ग्यारहवीं सिलाई पर इस केबल में थोड़ा सा अंतर आएगा, बाकी की सिलाइयाँ बिल्कुल सेम टू सेम बनाई जाएंगी। तो अब इसकी ये सातवीं सिलाई है और सीधी साइड है, तो सातवीं सिलाई को देखिए, पहले फंदे को उतारिए या बनाइए। अब देखिए स्टिच के बाद एक उल्टा धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन, फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे और छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। स्टिच के बाद ये जो डिजाइन बनाया, बस पूरी सिलाई में इसी को रिपीट करते जाना है। यानी आपको जो फंदे जैसे दिखे वैसे ही बुनते हुए इसकी सातवीं सिलाई को कंप्लीट कर देंगे।
सात सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई और आठवीं सिलाई उल्टी साइड पर। जो फंदे सीधे दिखे उनको सीधा बनाइए, जो उल्टे नजर आए उनको उल्टा बुनते हुए आप इसकी आठवीं सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए आठ सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। नौवीं सिलाई है और इसकी सीधी साइड है। नौवीं सिलाई को अब आप ध्यान से देखिए कैसे बुनेंगे। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, एस्टिच के बाद एक उल्टा, धागा पीछे। अब ये जो तीन फंदे हैं इसमें से दो को छोड़कर इस तीसरे फंदे को दो के ऊपर से ऐसे पलट देंगे। अब तीन से दो हो गए तो एक सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे और इस दूसरे फंदे को भी सीधा बुनेंगे तो वापस तीन आ गए। फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे और छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। एस्टिच के बाद ये हमने ग्यारह फंदे का डिजाइन बनाया। अब इसी को बार बार रिपीट करते जाना है। एक उल्टा और ये तीन फंदे की केबल बनाएंगे तो दो को छोड़कर तीसरे को इसके ऊपर से पलट देंगे। तीन से दो हो गए, अब दो से तीन बनाने, एक को सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे, फिर से फंदे को सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ करके एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे और छह फंदे सीधे। तो ऐसे करते हुए इसकी नौवीं सिलाई को कंप्लीट कर देंगे। दसवीं सिलाई इसकी उल्टी साइड से आएगी। दसवीं सिलाई पर भी आपको जो फंदे जैसे दिखेंगे वैसे बुनते हुए दसवीं सिलाई को आपने कंप्लीट कर देना है। इस डिजाइन को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर तीन प्लाई वाली ऊन ली है और नौ नंबर की सिलाई यूज की है। अगर आप भी तीन प्लाई वाली ऊन से बुनना चाहते हैं तो नौ नंबर की सिलाई लीजिए। अगर आपकी ऊन नॉर्मल है, ओसवाल, वर्धमान, रैबिट, गंगा किसी भी कंपनी की हो, नॉर्मल हो तो आप उसमें दस नंबर की सिलाई यूज कर सकती हैं। तो इसकी मैं नौवीं सिलाई को कंप्लीट कर देती हूँ और फिर दसवीं सिलाई पर जो फंदा जैसा दिखेगा वैसे बुनते हुए कंप्लीट कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी दस सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई हैं। ग्यारहवीं सिलाई पर अब हम फिर से ये वाली केबल बनाएंगे। तो ग्यारहवीं सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा, सिर्फ पांचवीं और इसकी ग्यारहवीं, इन्हीं दो सिलाइयों पर हमारी ये केबल बनती है। तो पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए। अब एस्टिच के बाद एक उल्टा, धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, और ये तीन। फिर धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक फंदा उल्टा। अब धागे को पीछे करेंगे और ये छह फंदे की केबल बनानी है। पांचवी सिलाई पर जब हमने केबल बनाई तो ये वाले तीन फंदे छोड़कर ये नेक्स्ट वाले जो तीन फंदे हैं ये हमने आगे की यानी ऊपर वाली साइड से लिए थे। लेकिन इसकी ग्यारहवीं सिलाई पर जब केबल को ट्विस्ट करेंगे तो ये वाले तीन फंदे छोड़कर नीचे की साइड से देखिए, बैक साइड से ऐसे ये तीन फंदे हम सिलाई में लेंगे, इन तीन को उतारेंगे फ्रंट वाली साइड से यानी ऊपर वाली साइड से ऐसे सिलाई पहले डालेंगे, इनको बैक से लाएँगे और इसी सिलाई में आगे कर देंगे। और ये छह फंदे अब सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब देखिए स्टिच के बाद ये हमने ग्यारह फंदे का डिजाइन बनाया, इसी को बार बार रिपीट करेंगे। धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे और तीन फंदे ये सीधे बनाएँगे। फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे और ये छह फंदे की केबल ट्विस्ट करनी है। इन तीन फंदे को छोड़ देंगे, बैक साइड से तीन फंदे में पहले सिलाई डालेंगे, इन तीनों को उतारेंगे और फ्रंट साइड से इस सिलाई पर हम पहले डाल देंगे। बैक से तीन फंदे लाएँगे और इनको आगे कर देंगे। अब ये छह फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे, एक फंदा ये उल्टा, फिर धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे और ये जो छह फंदे हैं इनको ट्विस्ट करना है। तो इन तीन को छोड़ के ये जो तीन फंदे हैं इनको ऐसे बैक साइड से लेंगे, तीन को आगे से उतारेंगे और फ्रंट साइड की सिलाई पर हम पहले इन तीनों को डाल देंगे। अब ये जो तीन हैं इनको बैक से लाएँगे और अब इनके आगे डाल देंगे। ये छह फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह। फिर से देखिएगा आपके जितने भी फंदे हों यही ग्यारह ग्यारह फंदे का डिजाइन बनाते जाएँगे। लास्ट में हमारे छह फंदे हैं, एक उल्टा बनाया, केबल वाले तीन फंदे सीधे और लास्ट में अब ये जो दो फंदे हैं इनको उल्टा बुनेंगे। तो ग्यारह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। बारहवीं सिलाई उल्टी साइड पर आपको जो फंदा जैसा दिखे वैसे ही बना दीजिए। सीधा है तो सीधा बुनिए और उल्टे हैं तो उनको उल्टा बुनते हुए इसकी बारहवीं सिलाई को कंप्लीट कर देंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से बारह सिलाइयों में ये डिज़ाइन ओवर हो जाता है। अगर नेक्स्ट बार इसे रिपीट करने में आपको कोई प्रॉब्लम आए तो वीडियो को स्टार्टिंग से देख लीजिएगा। बिल्कुल सेम टू सेम यही बारह बारह सिलाइयाँ इसमें बार बार रिपीट करते जाना है। तो आपका इस तरह से बहुत ही प्यारा सा ये केबल डिज़ाइन बनता चला जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.